और अब बात G20 सम्मेलन की। G20 सम्मेलन के तहत पर्यटन वर्किंग ग्रुप की एक मीटिंग श्रीनगर में कराकर भारत ने पाकिस्तान के फर्जी प्रोपेगेंडा को ध्वस्त कर दिया है। भारत के निमंत्रण पर 17 देशों के 60 डेलीगेट्स Kashmir पहुंचे हैं। भारत के इस मूव से दुनिया में Kashmir के सुरक्षित होने का संदेश जाएगा और भारत को इससे काफी फायदा मिलेगा और दुनिया भी नए भारत की नई तस्वीर देख रही है।
जिस Kashmir में कभी पत्थरबाजी आम बात थी, अब वहां फूलों की क्यारियां खुशबू बिखेर रही हैं। जो Kashmir कभी महीनों महीनों तक बंद रहता था, वहां इतिहास रचा जा रहा है। जिस Kashmir को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर बदनाम किया जाता था, वहां दुनिया भर के डेलीगेट्स जमा हुए हैं। श्रीनगर में कई दिन से सांस्कृतिक कार्यक्रमों की शानदार तैयारियां की जा रही थी। पूरे शहर में कलरफुल पोस्टर लगाए गए। उन देशों के पोस्टर भी लगे हैं जो इस मीटिंग में शिरकत कर रहे हैं। श्रीनगर में इस मीटिंग को लेकर जबरदस्त तैयारी की गई। डल झील से लेकर जबरवन की पहाड़ियों तक हर जगह सुरक्षा का कड़ा इंतजाम किया गया। सिक्योरिटी के लिए CRPF के मार्कोस कमांडोज तैयार किए गए। इन कमांडोज की टीम कई दिन से सुरक्षा ड्रिल करती रही। इसके अलावा मरीन कमांडो के साथ NSG के कमांडो भी तैनात हैं। इसके साथ ही झील में हथियार बंद सुरक्षा कर्मी तैनात हैं। पुलिस ने भी मुकम्मल तैयारी की है। सुरक्षा बलों के जवानों को खास I card issue किए गए हैं। NSG की ड्रोन रोधी टीमें आसमान से निगरानी कर रही हैं। खुफिया रिपोर्ट से पता चला था कि आतंकवाद Kashmir में सम्मेलन के दौरान एक साथ 2 से 3 जगहों पर हमला करने की तैयारी कर रहे हैं। इसलिए पूरे Kashmir में, खासकर श्रीनगर में सभी गतिविधियों पर CCTV और ड्रोन से नजर रखी जा रही है। Kashmir राग लापने वाले पाकिस्तान के फर्जी प्रोपेगेंडा को काउंटर करने के लिए भारत ने एक बेहद शानदार दांव चला, जो कामयाब होता दिखाई दे रहा है। G20 सम्मेलन के तहत भारत ने टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की तीसरी मीटिंग का आयोजन jammu kashmir के श्रीनगर में किया। भारत के इस दांव से चारों खाने चित होने के बाद पाकिस्तान ने पहले ही बैठक के खिलाफ माहौल बनाने का फैसला कर लिया था। पाकिस्तान ने काफी कोशिश की कि Kashmir पर उसके प्रोपेगेंडा को दूसरे देशों का भी बड़े पैमाने पर समर्थन मिले, लेकिन पड़ोसी देश खाली हाथ ही रह गया। इस मीटिंग से पहले पाकिस्तान ने Kashmir में आतंकी हमलों की नापाक साजिश रची। उसने इस मीटिंग को बर्बाद करने का खूब प्लान बनाया। पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के इशारों पर Kashmir में 26/11 जैसे हमले को अंजाम देने की योजना बनाई गई, लेकिन भारत की खुफिया सतर्कता से पाकिस्तान की इस प्लानिंग पर पानी फिर गया। दरअसल पाकिस्तान इस बात से परेशान है कि Kashmir में G20 बैठक के सफल आयोजन से दुनिया में इस बात की स्वीकार्यता बढ़ जाएगी कि आर्टिकल 370 हटाने के बाद Kashmir के हालात में काफी सुधार आया है। पाकिस्तान किसी भी हालत में ये नहीं चाहता कि दुनिया के सामने ये संदेश जाए कि Kashmir घाटी में हालात सामान्य होने लगे हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान शुरू से ही दूसरे देशों से Kashmir में हो रही G20 summit में भाग ना लेने की अपील कर रहा था।
श्रीनगर में हो रही G20 की ये बैठक कई मायनों में इसलिए भी अहम है क्योंकि आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद Kashmir में ये पहला बड़ा आयोजन है। इस बैठक में वर्किंग ग्रुप की पहली दो मीटिंग के मुकाबले सबसे ज्यादा देश आए हैं। इस मीटिंग को दुनिया भर से मिला समर्थन भारत की मजबूत होती स्थिति को दर्शाता है। Kashmir में हो रही ये बैठक कूटनीतिक तौर पर भारत के लिए बड़ी उपलब्धि है। इससे Kashmir पर पाकिस्तान का पक्ष कमजोर होगा और Kashmir पर भारत के फैसले को मान्यता मिलेगी। इसके अलावा दुनिया Kashmir के सामान्य होते हालात की झलक भी देख सकेगी।